दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग जानेंगे कि mobikwik जिप एप्लीकेशन का पैसा आप अपने बैंक में कैसे ट्रांसफ़र करेंगे। अगर दोस्तों आप mobikwik जिप एप्लीकेशन को यूज करते हैं और दोस्तों आपके वॉलेट में पैसा है या फिर दोस्तों आप mobikwik zip pay later use करते हैं, उस पैसों को आप अपने bank account में लेना चाहते हैं तो दोस्तों आप इस वीडियो को शुरू से अंत तक देखिएगा। इस वीडियो के माध्यम से कैसे आपको mobikwik जिप एप्लीकेशन का पैसा बैंक में ट्रांसफ़र करना है और आपको क्या प्रॉब्लम आता है मुझे कमेंट के ज़रिए बता सकते हैं। और दोस्तों आप इस वीडियो को देख लेते हैं तो दोस्तों आपको 100% गारंटी के साथ बोल रहा हूं कि दोस्तों आपको mobikwik जिप एप्लीकेशन का पैसा निकालने में किसी भी प्रकार का परेशानी नहीं होगा। दोस्तों विशेष ध्यान यहाँ पर आपको ये देना है कि किसी भी वॉलेट का पैसा निकालने के लिए आप अगर पे लेटर का पैसा निकालते हैं या फिर दोस्तों आप वॉलेट का पैसा निकालना चाहते हैं तो सबसे पहले दोस्तों आपको केवाईसी होना चाहिए। बिना केवाईसी के दोस्तों आप पैसा यहां पर ऐड कर सकते हैं या फिर दोस्तों आपको जो पैसा मिला है वो पैसों को नहीं निकाल पाएंगे। लेकिन दोस्तों पैसों को निकालने के लिए आपको एक आसान बताएंगे तरीका, जो कि दोस्तों आप केवाईसी करके आसानी से पैसों को निकाल सकते हैं। तो कैसे निकालना चलिए देख लेते हैं। सबसे पहले दोस्तों आप अपने मोबाइल फ़ोन में mobikwik जिप एप्लीकेशन पर आ जाएंगे। आने के बाद दोस्तों आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिल जाता है। दोस्तों यहाँ पर दीपावली का कुछ ऑफर चल रहा है, जो कि दोस्तों वॉलेट का पैसा आप आसानी से लगेंगे, बाकी आपको जितना भी पैसा होगा आसानी से निकल जाएगा। तो दोस्तों आपको कैसे निकालना है यहाँ पर सबसे पहले आपको बता देते हैं कि किसी भी पैसों को निकालने के लिए सबसे पहले आपको केवाईसी करना होता है। तो दोस्तों केवाईसी करने के लिए या फिर आप देखना चाहते हैं कि मेरा mobikwik जिप एप्लीकेशन में केवाईसी है या नहीं, तो सबसे पहले आप अपना फ़ोटो के ऊपर क्लिक करेंगे, यानी प्रोफाइल के ऊपर क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पर आपको नीचे आना है। यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे हेल्प एम सपोर्ट, यहाँ पर आपको क्लिक करना है। और यहाँ पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो दोस्तों यहाँ पर आप देखेंगे my account M K Y C, यहाँ पर आपको क्लिक करना है। और यहाँ पर क्लिक करने के बाद दोस्तों अगर आपको केवाईसी करने में प्रॉब्लम आता है तो दोस्तों यहाँ पर आप दो नंबर में क्लिक करेंगे केवाईसी के ऊपर। यहाँ पर आप जैसे क्लिक करेंगे तो दोस्तों आपको जो केवाईसी आपका प्रॉब्लम होता होगा, जैसे आधार केवाईसी प्रॉब्लम है या फिर ओटीपी नहीं आ रहा है या फिर दोस्तों वॉलेट का आपको लिमिट बतला रहा है, तो यहाँ से आप केवाईसी अपना कर सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे, यहाँ पर आधार केवाईसी करने के लिए दोस्तों यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे वन में दबाना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आप देख पा रहे हो यहाँ पर लिखा हुआ है आरबीआई गाइडलाइन केवाईसी प्रोसेस, यानी दोस्तों यहाँ पर बताया जा रहा है कि आपको यहाँ पर केवाईसी करना होगा, वॉलेट डिजिटल केवाईसी। अगर आप कर लेते हैं तो आप वॉलेट से अपना पैसा भेज सकते हैं, जो भी आपका पे लेटर मिलता है उस पैसों को आप निकाल सकते हैं। तो दोस्तों मेरे पास जो केवाईसी है यहाँ पर सक्सेसफुली दोस्तों यहाँ पर हो चुका है, इसलिए दोस्तों यहाँ से पैसा आसानी से मेरा ट्रांसफ़र हो जाता है। यहाँ पर दिखा देते हैं लाइव प्रूफ, हिस्ट्री पर आते हैं। यहाँ पर आप देखेंगे तो कितना पैसा मैंने ट्रांसफ़र किया है और कितना पैसा यहाँ पर कैश बैंक भी मिला है, जो कि दोस्तों यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे। दोस्तों यहाँ पर आपको पैसे ट्रांसफ़र करने में किसानी नहीं होने वाला है अगर आप इस पर आधार केवाईसी कर लेते हैं तो। दोस्तों कैसे आपको ट्रांसफ़र करना है यहाँ पर आपको बताते हैं। यहाँ पर आप देख पा रहे हैं वॉलेट टू बैंक ट्रांसफ़र, यहाँ पर क्लिक करना है और यहाँ पर जिस भी बैंक में दोस्तों आप पैसा भेजना चाहते हैं, निकालना चाहते हैं, यहाँ से बेनिफिशरी बना लेंगे। यहाँ पर अमाउंट डालेंगे। यहाँ पर दोस्तों कुछ यहाँ पर चार्ज लगते हैं। उसके बाद दोस्तों इस एरो के ऊपर क्लिक करना है, उसके बाद पे के ऊपर क्लिक करना है। दोस्तों जितना पैसा आपको यहाँ होगा यहाँ से दोस्तों आपको सक्सेसफुली ट्रांसफ़र हो जाएगा। लेकिन दोस्तों मेरे वॉलेट में दो रुपया है, इसलिए दोस्तों यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे ऐड करने के लिए कहा जा रहा है, लेकिन दोस्तों यहाँ पर ऐड नहीं करना है। यहाँ पर डायरेक्ट आपको जो पड़ा हुआ है वॉलेट में पैसा, पे लेटर में पैसा है, उस पैसों को आसानी से यहाँ से निकाल सकते हैं। दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपको काफ़ी पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आने पर वीडियो को लाइक शेयर कमेंट करें। दोस्तों अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो दोस्तों इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लेंगे। चलिए दोस्तों नेक्स्ट वीडियो मिलता है, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।